हेलो दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल सरकारी प्रूडेंस तरी से उन पर जी हाँ दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि हमारा NVS MTS का प्रेप्रेशन सिरीज स्टार्ट चल रहा है तो आज हम इस वीडियो के अंदर आपको इंग्लिश के ऐसे टॉपिक जो सबसे ज़्यादा कोशन एक्जाम में पूछे जाते हैं ठीक है दोस्तों तो हम इंग्लिश के हर टॉपिक पर एक एक वीडियो बनाएंगे और उसी में ह हम सबसे उसी में डीप में आपको हर टॉपिक वाई समझाएंगे क्या-क्या टॉपिक आपके पेपर्स के पॉइंट अफ्यू से रिलेटेड है या मोश्ट है ठीक है तो आज हम बात करने वाले आपके 10 प्लस प्रेडॉमिनेंट कोश्चन्स की जो आपके एक्जाम के पॉ वीडियो को पूरा देखें ठीक है तो आई ये वीडियो को शुरू करते हैं जो भी चैनल पर नया है वो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन की घंटी को प्रेस करें ठीक है दूस्तों तो आपका पहला कोशन है ठीक है डायरेक्शन इन दे कोशन नमबर वन इन तो विच बैस्ट एक्स्प्रेंग आफ देशेशन अफब गिवन वर्ड़ एंटमार्क पीरित अपको देखो यहां पे ये दिया है आपको इर्वोकेवल डिया इर्वोकेवल थीक है अपको ये वर्ण दिया है इर्वोकेवल इसका आपने सिनोनिम YES किया होगा इर्वो औकिभल होता है आपका स्तिर वहना ठीक है दोस्तों तो आपको में बताऊंगा कि इसका जो और अन्सर वह क्या होगा तो आप बताईये इसका सही आंसर क्या होगा तो नेक्स्सक्वस्वकरंब देखिए Šाट यह बलूsek क्या है दोस्तों addon addon होता है आपका सजाना garnish, addon सुंदरता जो beauty होती है तो आपको सबसे पहले मैं बता दिता हूं कि addon का जो है वो ड options correct हो जायगा option D इसका correct answer है बाकी हम बात करते हैं ट्रस्ट, ट्रस्ट मतलब होता है भरोसा, आशा, राइटर एक लेखक होता है, सब्जेक्ट विशय होता है, सूची होता है, तो आपको इन सभी के साथ साथ सभी के question भी पता होने चाहिए, इन सभी के उपर, ताकि आपको exam के point of view से सभी में help हो जाए, next question देखिए, Repose, Repose होता है, Purpose नहीं यहां पर, और रिपोस की बात कर रहाँ ठीक है गलत ना सुनिए, Repose, Re P O C, Repose रिपोस होता है, आपका एक तरफ से, Reepose को rest कहता है, क्या कहता है, रेस्ट रेपोज होता है विश्ट्राम जो की मतलब रुका हुआ हो ठीक है जो की रेस्ट हो स्टॉप हो ठीक है तो आपका विश्ट्राम हो जाएगा रेपोज मतलब होता है रिपोज मीन्स विश्ट्राम ठीक है दोस्तों तो नेक्स कोशन दीखें कमोशन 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 होता है आपको कमोशन को हम बोलते हैं एक तरफ से जैसे जा हल्लाब हो जादा होता है उदंडता शोरगुल क्या दोस्तों शोरगुल शोरगुल उदंडता ठीक है उतेजना बहुत सारी इसके मीनिंग है ठीक है तो यह होता है दोस्तों ठीक है हम आपको अच्छे से समझा रहे हैं बाकी चीर इंबैलेंस डिस्टरवेंस मूवेंट आपको इन सभी के पता है मूवेंट होता है एक तरफ से जो की एक मूवेंट एक तरफ से आंधुलन भी होता है ठीक है प्रोटेस्ट लाइक ठीक है नर्चर नेक्स्ट कुशन है नर्चर क्या है नेक्स्ट नर्चर नर्चर होता है एक तरफ से जो की पालने वाला होता है लालन पालन जैसे विश्णुजी है तो एक तरफ से नर्चर है हमारे लिए नर्चर नर्चर होता है जो पालते हैं पालना पोसना माता पिता भी करते हैं हमारी ठीक है नर्चर ठीक है नेक्स कोशन देखे का देखो हमने अभी कमोशन का पढ़ा था क्मोशन का हो जाएगा ठीक है कमोशन का बी और नर्चर का जो है आपका ठीक है टू सी और मिंटेन भी नहीं टू ग्रू ठीक है नेक्स वोशन सिक्स डेनाई देखो डेनाई एक तरफ से होता है नकारना ठीक है नकारना मतलब की बिल्ट एक तरफ से वो करना है refuse, repair, reduce इसमें से क्या होगा इस cancer तो आपको यह बताना होगा ठीक है तो deny जो होता है वो नकारना होता है किसी चीज़ को तो आपको मैं बताना चाहता हूँ regain, gain होता है पुनाव प्राप्त करना refuse, repair, किसी चीज़ को पुनाव साही करना reduce होता है उत्पन तो आपको जो इसका right answer है वो option B हो जाएगा correct answer आपका option B next देखिए abuse, abuse, abuse देखिए यहाँ पी लिखाए abuse abuse का होता है, abuse एक तरफ से होता है गाली देना किसी को, ठीक है, abuse का अर्थ होता है गाली, गाली देना गाली देना, ठीक है अपशब्द बोलना, ठीक है, अपशब्द एक तरफ से, अपशब्द भी कह सकते अपशब्द बोलना, ठीक है, तो इसका जो आपका sinonियम से रहेगा यूज मतलब क्या होता है यूज होता है आपका परियोग परियोग प्रेज होता है तारीफ करना ठीक है दोस्तों इस कौन होता है गाली देना या बूरा बोलना रेज होता है खड़ा होना या खड़ा करना ठीक है हाथ में जैसे कोई हमें डंडा देते हैं कुछ भी है मतलब आपके इसमें बैठा सकते है एक्जाम्पल को next question देखे आठ है आपका डॉकल ठीक है डॉकल क्या होता है डॉकल देखें सबमीशिव यहां दिया है सबमीशिव और इस्टरवन strong, changeable ठीक है मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ कि डॉकल क्या होता है बिनम्ब होता है बिनम्ब ठीक है बिनम्ब मतलब की जैसे soft ठीक है नरम होता है जैसे तो एक तरब से आपको बताना इसका answer क्या होगा सबमीशिव इसका जो correct रहेगा मेरे खयाल से answer इसका जो correct answer है वो आपका आठवी का A क्या होजाएगा सबमीशिव समिशिव होता है आपका समिशिव होता है आपका सोमिय समिशिव मींज नम्ब क्या होता है समिशिव नम्ब ठीक है nes知 इस्ट poop french में बता देता हूं आपको थोड़ा इस्ट्रोबल्ण होता है जिद्धीophone जिद्धी होते जो लोग strong मजबूत होता है चेंजेबन करिवर्तत नहीं जो होता है बदल्लाव जिसमें होता रहता है ठीक है, considerate, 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 considerate का देखिए, considerate का आपका होता है, विचारशील होता है, considerate क्या होता है, विचारशील, तो विचारशील को हहाँ पे देखो, agreeable होता है, सहमती करण, kind होता है, प्रकार, like-minded होता है, दिमागी सोच से, thoughtful होता है, विचारशील, या विचारधारा, तो आपका जो इसका right answer हो जाएगा, option D हो जाएगा, considerate का क्या हो जाएगा, right answer, considerate का, no का D हो जाएगा, आपका, no का D, next question देखिए, it's solute, it's solute, it's solute का देखो, it's solute का, it's solute, it's solute होता है, डगमग, क्या होता है, डगमग, तो undecided क्या होगा, decided क्या होता है, निर्णे लेना, ठीक है, तो undecided क्या होता है, जिसका निर्णे नहीं लिया हो, angry मतलब गुसा होता है, ठीक है, angry means growth, ठीक है, इसको दूसरा भी कहता है, ठीक है, आपको पता नहीं होगा, ठीक है, वो होता है आपका, क्रूद, एंगर, ठीक है, और भी है, एक next question है, ignorant, ignorant होता है, अंद, मतलब की ignore करना, नजर अंदाज कर देना, ठीक है, FIRM, फर मुमिन्स, क्या होता है, ठीक है, तो irsolute का क्या हो जाएगा, डगमग, irsolute होता है, डगमग, ठीक है, तो इसका जो है undecided, 10 का, ए हो जाएगा, आपका right answer, ठीक है, दोस्तों, 10 का, क्या हो जाएगा, 10 का, ए हो जाएगा, डगमग, angry, growthy, ठीक, next question है, ignorant, नजर अंद आलाज करदीना, फर मुमिन्स पक्का, next question है, frugal, next word है frugal, frugal होता है, with vee, qya होता है, frugal, frugal होता है, with vee, with vee, next question है, sorry, next option है, miserly, miserly, miserly के बारे में बता आता हूं, थोड़ा, miserly, जो है, आपका, miserly होता है, कंजूस कंजूस ठीक है और इस्प्लेंडिड होता है आपका शानदार शानदार हंगरी मिन्स होता है बोका क्या होता है क्या होता है बोका ठीक है नेक्स कोशन है मोटीव मोटीव होता है प्रेरीत क्या एक्जोर्ट करना प्रेरीत करना ठीक है क्या होता है प्रेणा देना रीजन कारण होता है ओकेजन आउसर ठीक है इंटेंशन क्या होता है इरादा इरादा ठीक है प्रिप्रेशन होता है आपकी तैयारी नेक्स देखिए नेक्स देखिए P-I-T-Y P-T P-T मिन्स होता है दया क्या होता है दया ठीक और मर्सी क्या होता है दया ओफेंस होता है अपराद ठीक है क्या होता है अपराद ओफेंस ठीक है ओफेंस होता है अपराद करना अफिन्स क्या होता है अपराध ठीक काइंडनेस काइंडनेस होती दयालू काइंडनेस क्या होता है दयालू ठीक है जोय मतलब होता है खुशी ठीक है ओनेक्स्ट क्वैस्ट केंगें किच्ञाइउ मतलब कि क्वेस्टिंंग डिप्रिजाइक्ट रिजक्ट मतलब होता है उज्यव मतलब किखराब हो जाता है गलत अस्विक्रित ठीक है accept और reject स्विकार अस्विकार reject ठीक है slash एक तरब से होता है आपका slash जैसे आपका slash होता है मिलाना ठीक है एक चीजें होती है ठीक है तो और एक आपका next जो है restrict restrict का जो हो जाएगा आपका restrict होता है मना करना थीक है रिस्ट्रिक्ट होता है मना करने थीक है प्रोहिविशन इसका सीनॉनियम तो होजाएगा थीक है इसका रिस्ट्रिक्ट करें ठीक है एक्सपेक्ट होता है आपका कि इतना है मतलब कि एक कैलकुलेटिड एक अनुमान लगा रहे है ठीक है अनुमान लगाना एक्सेप्ट होता है स्रिक्यार करना होप आशा है ठीक है नेक्स देखिए ट्रिमेंडस ट्रिमेंडस होता है आपका एक्सेसिव शांदार जिसे कहता है excessive मतलब शांदार, tremendous, awesome मतलब अच्छा, बहुत अच्छा, beautiful, remarkable, remarkable होता है, सुन्दर और प्रशन से नहीं है, remarkable, ठीक है, एक तरब से अच्छा माना जाता है, considerable, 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 ठीक है, next देखे, meticulous, meticulous होता है, correct नहीं होगा, correct means होता है, clean होता है, साब सुत्रा, methodical होता है, जो मतलब की विचारों से, मतलब बुढ़े पुराने चीजों से, methodical, वीधी से, नियमों से, ठीक है, इसका हो जाएगा option D, क्योंकि painstaking होता है, कारे को चोकना करना, ठीक है, कारे को चोकना करना, ठीक है, डेख देखे, abundant, abundant होता है आपका, sufficient, abundant होता ह सफिशेंट भी होता है प्रचूरता ठीक है और प्लेंटिफ भरपूर ठीक है प्लेंटिफ होता है भरपूर ठीक है और सिगनिफिसेंट ठीक है महत्वा सिगनिफाई करना सिगनिफिसेंट मतलब महत्वा देना किसी चीज का ठीक है और जो बाइवरेंट है बाइवरेंट कार होता है introduce करना किसी चीज़ से जान पचान करना ठीक है next दिखे 21 change change का synonym क्या होगा alter alter होता है परिवर्तित repeat दोहराना review पुनो देखना renew पुन दुवारे से नवीन करन कराना नवीन कराना ठीक है पुनो नवीन करना तो यह हमारे very very most question थे आपके English के part 1 के अंदर हमने synonym के 21 question कवर किये है दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो और जो हमने question आपको समझाए आपको word अच्छे लगे है तो अपने दोस्तों के संग भी इस वीडियो को भेजे ताकि जादा से जादा लोगों तक यह NVS के जो महतुपुर्ण question का पत्र हल है तो उस सभी तक और सभी को पहुँच पाएं जिसे लोगों कि अज़िए कि बादा कि अज़िए